नमस्कार, मैं हूँ प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंडअप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। किसान आंदोलन 7 महीने पूरे होने पर दिल्ली में ट्रैक्टर रैली, कृषि बचाओ लोकतंत्र बचाओ का नारा। लक्षद्वीप में काम कर चुके वैज्ञानिकों की राष्ट्रपति से दखल की गुहार, कहा एलडीएआर लागू हुआ तो बिगड़ जाएगा ताना बाना। आपातकाल के 46 साल, क्या उसी ओर वापस जा रहा है देश? और आखिर में कोरोना अपडेट, देश में एक्टिव मामले घटकर दो फीसदी हुए। दिल्ली की सीमाओं पर तीन कृषि कानून के विरोध में चल रहे किसान आंदोलन की शुरुआत 26 नवंबर को हुई। इस आंदोलन को 26 जून को 7 महीने पूरे हो जाएँगे। इस मौके पर किसानों ने दिल्ली में ट्रैक्टर रैली करने का ऐलान किया है। संयुक्त किसान मोर्चा ने बयान में कहा है कि सिंघू, टिकरी और गाजीपुर बॉर्डर पर किसान 26 जून की तैयारी कर रहे हैं और वे इसे कृषि बचाओ लोकतंत्र बचाओ दिवस के रूप में मनाएँगे। इससे पहले संयुक्त किसान मोर्चा ने गुरुवार को कहा कि पिछले साल लागू किए गए तीन कृषि कानूनों के खिलाफ उनके आंदोलन के 26 जून को 7 महीने पूरे होने पर उत्तर प्रदेश के किसानों सहित बड़ी संख्या में कृषकों के दिल्ली की सीमाओं पर प्रदर्शनकारियों के बीच शामिल होने की उम्मीद है। बयान में कहा गया, ग्रामीण किसान मजदूर समिति के नेतृत्व में प्रदर्शनकारियों का एक बड़ा काफिला आज राजस्थान के गंगानगर से शाहजहांपुर सीमा के लिए रवाना हुआ है। इसी तरह बीकेयू के नेतृत्व में बागपत और सहारनपुर के किसानों के गाजीपुर बॉर्डर आने पर आने की उम्मीद है। बयान में कहा गया कि 26 जून को देश भर में किसान यूनियनों के नेतृत्व में कानूनों के खिलाफ प्रदर्शन करेंगे। गुरुवार को विभिन्न विरोध स्थलों पर किसानों ने 15वीं शताब्दी के भारतीय कवि और संत कबीर दास की जयंती मनाई। एसकेएम ने बयान में कहा, सांप्रदायिक सद्भाव इस आंदोलन की पहचान है और संत कबीर की जयंती बड़े सम्मान के साथ मनाई गई। प्रस्तावित लक्षद्वीप विकास प्राधिकरण नियमन 2021 समस्याओं से भरा है और लक्षद्वीप की पारिस्थितिक आजीविका एवं संस्कृति के लचीलेपन को सुरक्षित रखने वाले मौजूदा कानूनी प्रावधानों के खिलाफ काम करेगा। विभिन्न संस्थानों के वैज्ञानिकों के एक समूह ने यह बात कही है, जिन्होंने वर्षों तक द्वीप पर काम किया है। इंडियन एक्सप्रेस की खबर के अनुसार बृहस्पतिवार को जारी एक बयान में लक्षद्वीप रिसर्च कलेक्टिव ने कहा कि उसने वैज्ञानिक समुदाय के 60 अन्य हस्ताक्षरकर्ताओं के साथ मिलकर राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को पत्र लिखकर उनसे लक्षद्वीप विकास प्राधिकरण विनियम 2021 के समस्या भरे मसौदे को वापस लेने के लिए हस्तक्षेप करने का अनुरोध किया है।
वैज्ञानिकों एवं नागरिकों के एक समूह लक्षद्वीप रिसर्च कलेक्टिव ने कहा कि उन्होंने एलडीएआर के निहितार्थों की विस्तृत समीक्षा की है। बयान में कहा गया, स्थानीय भूमि के अधिग्रहण को सक्षम बनाने वाले इस मसौदा नियमन में हमने पाया है कि यह मौजूदा कानूनों जैसे भूमि अधिग्रहण, पुनर्वास एवं पुनर्स्थापन अधिनियम 2013, जैविक विविधता अधिनियम 2002, पर्यावरण संरक्षण कानून 1986 के अनुरूप नहीं है। समूह ने कहा कि यह उच्चतम न्यायालय द्वारा गठित न्यायमूर्ति रविंद्रन समिति की अनुशंसाओं के भी खिलाफ है, जिसे पर्यावरण एवं वन मंत्रालय ने 23 अक्टूबर 2015 को प्रकाशित कर अपनी अधिसूचना संख्या उन्नीस हज़ार ग्यारह बटा सोलह बटा इक्यानवे एक ए में और लक्षद्वीप पंचायत नियमन उन्नीस सौ चौरानवे में स्वीकृत किया था। आज देश में आपातकाल को 46 साल हो चुके हैं। देश में आपातकाल कांग्रेस से तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी ने 1975 में लागू किया था। आज इस मौके पर गृह मंत्री अमित शाह और यूपी के सीएम आदित्यनाथ ने भी बयान दिया है। वरिष्ठ पत्रकार अभिसार शर्मा का कहना है कि इससे बड़ी विडंबना कुछ नहीं हो सकती। आइए सुनते हैं।
और आज का दिन क्यों अहम है मैं आपको बताता हूँ। आज से छियालीस साल पहले स्वर्गीय इंदिरा गांधी ने देश के लोकतांत्रिक मूल्यों को कुचलते हुए आपातकाल लगा दिया था करीब 21 महीने तक। 21 मंथ्स। चाहे अदालतें हों, न्यूज़पेपर्स हों, यानी कि मीडिया, चाहे तमाम संस्थाएँ पूरी तरह से रौंदी जा चुकी थी। मुझे यह उम्मीद थी कि दोस्तों कि उससे सीख लेकर हम अपने लोकतंत्र को मजबूत करेंगे, मगर पिछले सात साल से जो हो रहा है <laughs> उससे तो ऐसा लगता है कि अगर इंदिरा गांधी को पता होता कि इस तरह से देश की मीडिया को काबू में लाया जा सकता है, देश की अदालतों को काबू में लाया जा सकता है, तो ज़ाहिर सी बात है वो भी आपातकाल नहीं लगाती। दरअसल ये बात मनोज झा कह रहे थे, राज्यसभा सांसद हैं, तो बहुत दिलचस्प बात है कि इंदिरा गांधी को पता होता कि इस तरह से आपातकाल लगाया जा सकता है देश में, तो वो भी औपचारिक तौर पर आपातकाल नहीं लगाते। मैं आपका ध्यान खींचना चाहूँगा इन दो चेहरों की तरफ, देश के गृह मंत्री अमित शाह और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। गृह मंत्री अमित शाह क्या कह रहे हैं? आपातकाल पर इनकी टिप्पणी है। एक परिवार के विरोध में उठने वाले स्वरों को कुचलने के लिए थोपा गया आपातकाल आजाद भारत के इतिहास का एक काला अध्याय है। 21 महीनों तक निर्दयी शासन की क्रूर यातनाएँ सहते हुए देश के संविधान और लोकतंत्र की रक्षा के लिए निरंतर संघर्ष करने वाले सभी देशवासियों के त्याग और बलिदान को नमन।
अमित जी, उस वक्त तो आपातकाल तो, तो मान लिया, आज क्या है मुझे बताइए ना मुझे। हुँ? आज क्या है? इन चेहरों पर गौर कीजिए। देवांगना कलिता, नताशा नरवाल, आसिफ आसिफ इकबाल तन्हा, दिशा रवि, इन्हें आपने जेल में डाल दिया था। कुछ तो एक एक साल तक जेल में थे और फिर अदालत ने यह कहकर इन्हें रिहा किया कि आपने जो अभिव्यक्ति की आजादी है, जो कि लोकतंत्र में होने होनी चाहिए, उससे आपने रौंद दिया। क्या हो रहा है पिछले सात साल में? पिछले सात साल में क्या हो रहा है अमित जी, मैं आपको बताता हूं। एक शख्स सवालों का जवाब ना दे सके तो वो शख्स पिछले सात साल से एक भी प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं कर पाया। मैं नहीं भूला हूं अमित जी, 2019 के चुनावों से पहले आप और मोदी जी बैठे थे भारतीय जनता पार्टी के दफ्तर में। पत्रकार मोदी जी से सवाल कर रहे थे और मोदी जी आपकी तरफ इशारा कर रहे थे। आजाद भारत के इतिहास में ऐसी तस्वीर, दुनिया में ऐसी तस्वीर नहीं होगी कि लोग प्रधानमंत्री से सवाल पूछ रहे हो, प्रधानमंत्री सवाल का जवाब नहीं दे रहे हैं। आप लोगों को क्या लगता है कि सवालों का जवाब देना ये, ये आपका एकाधिकार है? यानी कि आपका मन होगा तो आप सवालों के जवाब देंगे, आपका मन नहीं होगा तो आप सवालों के जवाब नहीं देंगे। ये लोकतंत्र नहीं होता है। कृपया उस आपातकाल का नाम लेकर जो आज कर चल रहा है अमित जी, उसे जस्टिफाई मत कीजिए, उसे सही मत ठहराइए। पत्रकार जब सवाल करते हैं तो उन्हें आप नौकरी से निकलवा देते हैं, उनके लिए ऐसे हालात पैदा कर देते हैं कि वो नौकरी छोड़ दें। और यह मत सोचिए ये आपकी बहादुरी है, ये कायरता है, ये कायरता है, क्योंकि आप उस पॉलिटिकल पार्टी से आते हैं जहां जिसके इतिहास में बहुत ही बेहतरीन वक्ता और प्रवक्ता रहे हैं। आज आपके प्रवक्ता सवालों का जवाब नहीं दे पाते हैं, गाली गलौच पे उतर आते हैं। आजकल क्या चल रहा है मुझे बताइए ना, क्या यह आपातकाल नहीं है?
और आखिर में हम बात करेंगे केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज शुक्रवार यानी 25 जून को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में 24 घंटों में कोरोना के इक्यावन हजार छह सौ सड़सठ नए मामले दर्ज किए गए। इसके अलावा कोरोना से एक दिन में एक हज़ार तीन सौ उनतीस मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित चौंसठ हजार पाँच सौ सत्ताईस मरीजों को ठीक किया गया और कुल एक्टिव मामलों में चौदह हजार एक सौ नवासी मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर तीन करोड़ एक लाख चौंतीस हजार चार सौ पैंतालीस हो गई है, जिनमें से अब तक तीन लाख तिरानवे हजार तीन सौ दस लोगों की मौत हो चुकी है। देश में कोरोना से पीड़ित छियानवे दशमलव छः छः फीसदी यानी दो करोड़ इक्यानवे लाख अट्ठाईस हजार दो सौ सड़सठ मरीजों को ठीक किया जा चुका है और देश में एक्टिव मामलों की संख्या घटकर दो दशमलव शून्य तीन फीसदी यानी छह लाख बारह हजार आठ सौ अड़सठ हो गई है।
स्वास्थ्य मंत्रालय की ताज़ा जानकारी के अनुसार देश में कोरोना वैक्सीन की 30 करोड़ उन्यासी लाख अड़तालीस हज़ार सात सौ चौवालीस डोज दी जा चुकी है, जिनमें से साठ लाख तिहत्तर हज़ार नौ सौ बारह वैक्सीन की डोज पिछले 24 घंटों में दी गई है। आज के डेली राउंडअप में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, ट्विटर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।